गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे फ्रिंज की चौड़ाई के लिए। फ्रिंज की चौड़ाई के लिए व्यंजक कैसे प्राप्त करेंगे? फ्रिंज क्या होती है आपने कल देखा था। जब पैटर्न बनता है, प्रकाश का जो पैटर्न बनता है, आपने देखा होगा एक दीप्त एक अदीप्त एक दीप्त एक अदीप्त बनता है। तो इस तरह से आप देखते हैं ये अदीप्त डार्क है, ये ब्राइट है, ये डार्क, ये ब्राइट है और ये डार्क है। ऐसे पट्टियाँ बनती हैं, ठीक है। तो ये आपको क्या कहलाती हैं, ये जो पट्टियाँ बनती हैं, इन्हीं पट्टियों को हम क्या कहते हैं, आप कहेंगे फ्रिंज, ठीक है। अब यही फ्रिंज की हमें चौड़ाई ज्ञात करनी है, इसी फ्रिंज की चौड़ाई ज्ञात करनी है, एक्स एम फाइंड करनी है। इस फ्रिंज की चौड़ाई कितनी है, एक्स एम है। तो इसी को हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। तो देखते हैं कि यंग का जो एक्सपेरिमेंट था वो द्विस्लिट था, दो छिद्रों वाला था। जैसे यहाँ दो छिद्र हैं, आप देख रहे हैं इसमें भी दो छिद्र हैं। पहले तो एक छिद्र वाले हम स्लिट का प्रयोग करते हैं, स्लिट माने होता जानते ही हैं, छिद्र होता है, ठीक है, झिर्री होती है। झिर्री मतलब इतना बारीक छिद्र हो जो कि प्रकाश की तरंग दैर्ध्य के लगभग बराबर हो, उसे हम क्या कहते हैं, झिर्री कहते हैं। बातें समझ में आ गई होंगी आपको। अब हम बात करते हैं कि यह जो एक्सपेरिमेंट है इसका सेटअप देखते हैं। हमने देखा कि यहाँ पर क्या क्या है, एक स्लिट ये है, एक स्लिट यहाँ पर ये दिख रहे हैं, मतलब ये आपको दिख रहे हैं दीवारें हैं, इसमें स्लिट बने हुए हैं। यहाँ एक स्लिट है, यहाँ दो स्लिट है, दो छिद्र हैं, ठीक है। और यहाँ एक पर्दा रखा हुआ है, ठीक है भाई, यहाँ पर्दा रखा हुआ। एक स्लिट से दूसरे स्लिट के बीच की दूरी कितनी है, स्मॉल डी, ध्यान रखिएगा। तो आप कहेंगे S one S two is equal to कितना होगा, आप कहोगे स्मॉल डी, ठीक है भाई, नोट करते चलेंगे, ठीक। अब आप कहेंगे कि ये स्लिट से पर्दे तक की दूरी कितनी हुई, तो कहोगे डी, यानी सी से लेकर के, ये सी बिंदु से लेकर के ओ बिंदु तक की दूरी कितनी होगी, सी ओ बराबर कितना होगा, कैपिटल डी होगा, ध्यान रखेंगे। यह ओ से, यह ओ जो है केंद्र है, <clears throat> एकदम सीधी रेखा में है। अगर प्रकाश की किरणें यहाँ तरंगें चल के यहाँ पर जाकर के मिलती हैं तो केंद्र से कितनी दूरी पर बना रखी हैं, ठीक है। तो ओ से लेकर के पी तक की जो दूरी दिख रही है यहाँ पर, ओ से लेकर के पी तक की जो दूरी दिख रही है, ये आपको दिख रही है यहाँ तक की, ठीक है भाई। तो ओ से पी तक की दूरी कहेंगे O P is equal to कितना, या पी ओ या ओ पी कुछ भी कह दें, एक्स एम है, कितनी है, एक्स एम है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें पता हो गई। अब ज़रा ध्यानपूर्वक देखते हैं, कोण के बारे में देखते हैं। ये देखिए पी सी ओ कितना डिग्री है, थीटा कोण है। तो आप कोण क्या लिख दिए, कोण पी सी और ओ। और दूसरा देखिए यह समरूप त्रिभुज है, इसी के, इसी के समरूप त्रिभुज है, पी सी ओ के समरूप त्रिभुज कौन सा है, S one S two A. तो इसमें जो यह कोण आपको दिखेगा, यह वाला कोण, यह कोण आपको जो दिखेगा वह भी थीटा होगा। तो आप कहेंगे S two S one A Is equal to S two S one A बराबर दोनों मिला के कितने हो गए, थीटा हो गए। तो इतनी चीज़ें ज़रा ध्यानपूर्वक देखेंगे। अब आपको लिखना कहाँ से है, तो लिखना प्रारंभ करेंगे कि माना एक रेखा छिद्र इस कैपिटल एस है, कैपिटल एस है, ठीक है, जिसमें तरंग दैर्ध्य लैम्डा, ये क्या है, तरंग दैर्ध्य, क्या है, तरंग दैर्ध्य लैम्डा का एक वर्णी प्रकाश, एक वर्णी मतलब एक और वर्ण माने कलर, एक वर्णी प्रकाश क्या से क्या हुआ, प्रकाशित हुआ है, देख रहे हैं प्रकाशित हो रहा है। अब यह द्विस्लिट वाले में अब देखिए द्वितीयक तरंगिकाएं निकल करके जाएंगी इससे, पहले प्रारंभिक तरंगिकाएं निकली थी, अब यहाँ से द्वितीयक तरंगिकाएं उत्पन्न होंगी, ठीक है भाई, ध्यान रखिएगा, यहाँ से द्वितीयक तरंगिकाएं उतरेंगी। अब यहाँ पर किसी भी बिंदु पर पी क्यू कहीं भी जा करके मिलेंगी। तो ये आप देखेंगे कि एस वन और एस टू जो हो रहे हैं ये देखिए समान दूरी पर हैं इस एस वाले से, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर कि जब एस से दोनों पर देखिए एस वन और एस टू पर समान कला में पहुँचेंगे, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की दूरी दोनों की सेम है, बातें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। अब आप देखते हैं डी दूरी पर एक पर्दा रखा हुआ है, ठीक है, जिस पर क्या बनता है, व्यतिकरण फ्रिंजें बनती हैं, ठीक है। तो व्यतिकरण फ्रिंजें जब बन रही हैं तो आपको पता चल गया कि ये, ये जो केंद्र है, केंद्र से कितनी दूरी पर बन रही है, एक्स एम दूरी पर। तो इसका मतलब चौड़ाई भी मान लेंगे कि हम इसकी एक्स एम होगी, या हम मान सकते हैं कि बीच में और तरंगें होंगी, तो बीच में यहाँ तक की तरंगों की दूरी निकाल करके और इसमें से यहाँ तक की दूरी निकाल करके एक दूसरे को घटा देंगे तो हमको यह दूरी प्राप्त हो जाएगी। तो हमें क्या प्राप्त होगा, फ्रिंजों के बीच में फ्रिंजों की मोटाई पता चल जाएगी, ठीक है। तो हम अभी मानते हैं कि ओ से पी तक की दूरी तक का ही फ्रिंज है, तो इसकी फ्रिंज की चौड़ाई कितनी होगी, यानी एक्स एम कितना होगा, इसी को हमें ज्ञात करना होगा। चलिए, तो हम आपसे बात किए थे कि पथांतर किसे कहते हैं। तो पथांतर जो कि उसका विच्छेद करके देखिए, पथ धन अंतर, पथांतर, पथ में अंतर। एक आदमी अपने घर से चलता है और वह पाँच किलोमीटर जाता है, और एक किलो, एक आदमी जो है वह चार किलोमीटर जाता है, और दोनों सेम जगह पर पहुंच जाते हैं। तो दोनों के पथ में अंतर कितना है, तो पाँच में से चार वाले को घटा दिया आप तो कहेंगे कि एक किलोमीटर का अंतर है, एक वाला ज़्यादा चल के आया है, ठीक है। उसी प्रकार से हम यहाँ पर देखेंगे कि देखिए एस वन से पी बिंदु तक चलते हुए प्रकाश जा रही है और एस टू से भी प्रकाश चलती हुई जा रही है। अब ज़्यादा दूरी कौन चला, कहोगे एस टू चला, सर एस टू जो है, एस टू पी जो है ज़्यादा चला, और एस वन पी को उसमें से घटा दें, घटाएं एस वन पी को, एस वन पी को, तो हमने देखा यहाँ से एक लंब डाला था हमने एस टू ए, तो यही दूरी एस टू ए जो आपको दिख रहा है यहाँ पर <clears throat> S one ए जो लंब डाला था उसी में एस टू ए जो है यह दूरी अधिक है, किससे, एस वन पी से, है ना। तो यही इन दोनों का अंतर होगा, कितना होगा, एस टू ए। इसी को हम क्या कहते हैं, पथांतर। क्या कहते हैं, पथांतर। समझ में आ गई, तो पथांतर कहते हैं। अब हम चलते चलेंगे, देखते चलेंगे कि क्या क्या कंडीशन आती है।
तो चित्र को अभी बार बार हम देखा करेंगे। तो आपने अभी नोट किया कि देखिए यहाँ पर हम देख चित्र भी थोड़ा सा देखेंगे। तो यहाँ ध्यान पूर्वक देखेंगे एस वन और एस टू के बीच की दूरी हमने कितनी लिखी, स्मॉल डी लिखी। क्या लिखा, स्मॉल डी, ठीक है भाई, ये आपने देखा। फिर सी से लेकर के ओ तक की जो दूरी है, आप देख रहे हैं सी से लेकर के ओ तक की दूरी, ये जो सी है और ओ तक की दूरी यही तो दूरी है, क्यों भाई, कितनी है, कैपिटल डी है। तो आपने सी ओ बराबर कैपिटल डी लिख दिया। और देखिए ओ से लेकर के पी तक की दूरी, देखिए ओ से लेकर के, यही ओ से लेकर के पी तक की दूरी कितनी है, आप कहोगे एक्स एम, तो यहाँ हमने एक्स एम लिख दिया। और अभी आपको बताया था कि क्या निकाला था, ये जो कोण पी सी ओ और कोण क्या लिखा था S two S one A, दोनों बराबर थे, कितना था, थीटा था। इतनी बातें आपको समझ में आ गई। अब हम मान लेते हैं कि जो त्रिभुज पी सी ओ, त्रिभुज पी सी ओ ये क्या है, आप कहेंगे इस त्रिभुज A S one S A S two के क्या है, समरूप है, क्योंकि देखिए इसमें भी कोण थीटा है, इसमें भी कोण थीटा है, यह लंब है तो यह भी लंब है, ठीक है, और ये कर्ण है तो यह सी पी भी क्या है, कर्ण है, ठीक है। अब हम कुछ देर बाद मानेंगे कि सी ओ जो है वो सी पी के बराबर है, नियर अबाउट, ठीक है, तो उसे मानेंगे, जब मानेंगे तो देखा जाएगा। अभी हम बात करते हैं समरूपता, देखते हैं कौन से त्रिभुज में S one S two A और सी पी ओ में समरूप त्रिभुज हो गए। तो चलिए देखते हैं दोनों समरूप त्रिभुज हो गए तो हम क्या करते हैं, पहले हम हमने देखा पथांतर कितना था, S two P minus S one P बराबर एस टू ए, यह क्या कहलाया, पथांतर, ठीक है। अब हम बात करते हैं सी पी ओ त्रिभुज और S one S two A. सबसे पहले आप चित्र बना लीजिएगा कॉपी पर, ताकि आपको क्या फ़ायदा होगा कि हम इसे आसानी से समझ सकेंगे, बार-बार ऊपर नीचे देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप देखेंगे कि <clears throat> दोनों त्रिभुज अगर समरूप हो गए तो हम देखते हैं यहाँ पर क्या है, समरूप है, क्या है, यहाँ लिख दीजिएगा समरूप है, अतः समरूपता का नियम का पालन करेंगे। तो समरूपता के नियम का पालन करें तो ज़रा देखें हम कौन किसके बराबर है, ठीक है, कि कौन किसके अनुपात में है, ठीक है। तो हमने माना कि यह लंब है, कौन है, यह आपका एस टू ए किसके लंब, ओ पी के है, ठीक है। तो ज़रा देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो गया, आपने देखा कि एस टू ए किसके बराबर है, S two A, S two A O P के सामने, दोनों लंब हैं, ठीक है। अब हम सी पी की बात करें, सी पी क्या है, यहाँ देखिए सी पी, ये जो सी पी है कर्ण है, तो इसका कर्ण कौन सा है, एस वन एस टू है, ठीक है, ठीक है। तो देखते हैं सी पी का क्या एस वन एस टू से संबंध है, देखिए हाँ सी पी जो है वो किसके अनुपात में बराबर है? एस वन एस टू के अनुपात में बराबर है, ठीक है। अब इस समीकरण में मैंने अभी आपसे कहा था कि जो आपने इस तरह से चित्र बना रखा है, ज़रा ध्यानपूर्वक देखिएगा, ऐसे बना हुआ था, तो आपने कहा कि ये सी ओ और ये पी था, ठीक है भाई। तो हमने मान लिया कि जैसे सीढ़ी ये नीचे गिर जाती है तो गिर गई, गिर गई भाई। तो हमने कहा लगभग यह दूरी किसके बराबर है, सी ओ जो है वो किसके बराबर है, सी पी के बराबर है। तो हमने यहाँ पर क्या ले लिया, सी ओ बराबर सी पी। अब यहाँ जहाँ सी पी था वहाँ हमने क्या रख दिया, सी ओ रख दिया। अब सी ओ की दूरी आपको पता है ना कितनी है, कैपिटल डी है। अब चलते हैं सबकी वैल्यू रख के देखते हैं, सबकी वैल्यू रख के देखते हैं। तो आपने देखा कि पहले एस टू ए यानी पथांतर निकालना था, हमने पथांतर यहाँ निकाल लिया, बाकी इसको यहाँ इधर की तरफ खदेड़ दिया। तो आपने देखा O P upon C O into S one S two, ठीक है, ये गुणा है, ठीक है भाई। अब देखें कि एस टू ए बराबर कितना आता है, ओ पी बराबर कितना है एक्स एम, सी ओ बराबर कितना है डी, और S one S two is equal to क्या आ गया, स्मॉल डी, स्लिटों के बीच की दूरी। यह फॉर्मूला आपको प्राप्त हो गया, ठीक है भाई। अब यह फॉर्मूला आपको जब प्राप्त हो गया तो पथांतर मिल गया हमको, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला मिल गया कि एस टू ए यानी पथांतर बराबर एक्स एम स्मॉल डी बटे कैपिटल डी। एक्स एम फ्रिंजों की चौड़ाई और डी स्लिट के बीच की दूरी और डी कैपिटल डी पर्दे की दूरी, स्लिट तथा पर्दे के बीच की दूरी के बीच की दूरी। बातें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अब इस प्रकार हम आगे चलते हैं, देखते हैं। अब हम दीप्त फ्रिंजों की स्थितियां, अगर हम मान लें कि P बिंदु पर कैसा फ्रिंज बन रहा है, दीप्त ब्राइट फ्रिंज, चमकदार बन रही है, ठीक है। तो मैंने आपको कल पढ़ाया था कि पथांतर कितना होता है दीप्त फ्रिंज के लिए, ठीक है। तो देखिए S1 से S2 तक चलकर जब पहुंचेगी, एस वन एस टू से चल करके कहाँ पहुंचेगी, ओ बिंदु पर। तो ज़रा ध्यान देखें, यहाँ एक स्लिट यहाँ, एक स्लिट यहाँ, ऐसे आपका बना हुआ था, और ये एस वन था, एस टू था, ठीक है। और सीधे जा करके कहाँ पर, यहाँ बीच में अगर ये ऐसे मिलती, ये ऐसे मिलती तो दोनों समान दूरी चलती, समान दूरी चलती तो क्या होता, पथांतर क्या होता, शून्य होता। और जब शून्य होता तो आपको पता है पथांतर जब शून्य होता है तो क्या होगा, आप कहोगे समान कला में मिलेगी। और जब समान कला में मिलेगी तो आप कहोगे कि वहाँ पर कैसा बनेगा, दीप्त फ्रिंज, यानी केंद्रीय फ्रिंजें हमेशा कैसी होंगी, दीप्त फ्रिंजें होंगी, ठीक है। तो ये दीप्त फ्रिंजों के लिए क्या फॉर्मूला निकाला था आपने, कहा था एम लैम्डा, क्यों पढ़ा था कल आपने, पथांतर बराबर कितना पढ़ा था, एम लैम्डा पढ़ा था। तो चलिए देखते हैं कि हमने पथांतर एस टू ए बराबर एस टू ए बराबर X M into D small D रख दिया और उसका पथांतर कितना रख दिया, एम लैम्डा। यानी अब एम लैम्डा की बात करेंगे, अब इसे हम हटा देंगे यहाँ पर, तो देखते हैं एम लैम्डा बराबर कितना आई है। तो हम दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई कितनी होगी उसे निकाल के देखें, तो इन दोनों को इधर से इधर ट्रांसफ़र कर देते हैं इन दोनों को, ठीक है, ट्रांसफ़र किया तो हमने देखा एक्स एम बराबर कितना आ गया, M lambda capital D divide by small D, ठीक है। एम बराबर कहाँ से शुरू हो सकता है, हमने आप कहा था संपोषी में ज़ीरो से शुरू होता है, वन टू थ्री, ठीक है। लेकिन अगर विनाशी की बात करेंगे तो कहाँ से शुरू होगा, वन टू थ्री से शुरू होगा, और ये संपोषी में कैसा स्टार्ट होगा, zero one two three four से, ठीक है। तो इस सम, इससे हमें क्या मिल जाएगा, दीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई प्राप्त हो जाएगी। अब हम आगे चलते हैं अदीप्त फ्रिंजों के लिए। यही काम हमको क्या करना होगा, अदीप्त फ्रिंजों के लिए भी करना होगा। तो आप देखेंगे वही पथांतर, पथांतर एस टू ए बराबर X M into small D बटे कैपिटल डी बराबर, अब हम अदीप्त फ्रिंजों के लिए यानी विनाशी व्यतिकरण के लिए क्या करेंगे, two M minus one into lambda by two रखेंगे, और जैसे ही इसे हम रखेंगे वैसे हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, आप कहेंगे एक्स एम बराबर हमको प्राप्त हुआ two M minus one into lambda D divide by two D. अब आपको समझ में आ गया होगा यहाँ एम, एम बराबर क्या रखना होगा, वन टू थ्री रखना होगा, क्योंकि सेंट्रल में कैसा बनता है, जीरो वाले बिंदु पर कैसा बनता है, दीप्त बनता है, अदीप्त नहीं बनता है, इसलिए हम यहाँ पर क्या होता है, जीरो नहीं रख सकते। तो इस प्रकार से आज आपको इतना ही बताया गया है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।